प्रदानमंत्री ग्राम सड़क योजना ने प्रदेश में सुदूर धाणियों में बसे लोगों को सहुलियतों की सोगा दी है इन सड़कों के जाल से नकेवल ग्रामीनों को आवागमन से आसानी हुई है बलकि रोजगार के साधन भी वड़े हैं जैसलमिर जिले की डांगरी ग्राम पंचायत प्रदानमंत्री ग्राम सड़क योजना के माध्यम से आसपास के गाउं और धानियों से सीधे जुड़ गई है डांगरी ग्राम पंचायत और उसके आसपास के गाउं में प्रचुर मात्रा में भूजल उपलब्द है जिस वज़े से यहां की जमीन काफी उपजाव मानी जाती है और खेती बाड़ी भी बड़े पेमाने पर होती है इसके अलावा डांगरी गाउं और इसके आसपास के क्षेत्रों में कई कम्पनियों द्वारा पवन उर्जा का उत्पादन भी किया जा रहा है जिससे आर्थिक संपन्निता का दौर भी शुरूर रहा है यह पेमजी रोड जुनने से जब लक्ष्ण से नर्ष क्वार्टर या पंचायद हेड़ क्वार्टर जाने के लिए लोगों को बहुत परिशान ही थी तो यह रोड बनने से बहुत बड़ा गरीबों को फाइदा हुआ है मेंडिशन के बारे में जो अचानक कोई बिमार होते तो गाड़ी वारा को डाईश होते इन सुरी भी आप डांगरी के लिए बढ़ने पड़ते थे जब यह रोड होने के बाद में शिर्प मातरम सोर प्यों में मरीज को नर्ष कॉर्टर लिजा सकते हैं और जिस्मे जाना के लिए भी बहुत सोट हो गया है। इस सारे विकास के पीछे कहीं ना कहीं प्रधान मंत्री ग्राम सडक योजना द्वारा बिछाई गई सडकों का भी योगदान है इस गाउं तक पहुचने वाली सभी सडके इसी योजना से जुड़ चुकी है जिससे इस गाउं के बाशिंदों को जहां रोजगार के नए अवसर प्राप्त हो रहे हैं वहीं नौकरी पेशा वो मजदुरों के लिए यातयाद भी बेहत सुगम हो गया है निकट की ढाणियों के लोगों को अपनी देनिक जरुरत की वस्तों को लेने बच्चों को स्कुल भेजने और अस्पिताल आने जाने में जहां समय की बच्चत हो रही है वहीं आवागमन भी आसान हो गया है कुल मिलाकर यह कह सकते हैं कि प्रिधान मंत्री ग्राम सड़की गोजना से लाभानवित होकर डांगरी गाउं के नेवासी, विकास, खुशाली और सम्रद्धी की नई इबारत लिख रहे हैं ब्यूरो रिपोर्ट दूरदर्शिन समाचार